बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam o alaikum. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Desi style food secret। तो आज मैंने बनाया है anniversary का केक, जो मैंने फर्स्ट टाइम बनाया है। तो इसकी रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप पूरा फॉलो कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर भी कर दीजिएगा। तो चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का जो बटन है इसको दबाने से हमारी नई नई वीडियो सबसे पहले फ्री में देखने को मिलेगी। तो चलिए आइए अब रेसिपी को बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इसको बनाने के लिए मैंने एक कप मैदा लिया है और एक कप और इस तरह से दो चम्मच भर के मैंने मैदा लिया है। और इसमें एक छोटी वाली जो चाय की चम्मच होती है उसे भरकर मैंने बेकिंग पाउडर ले लिया है। तो मैदे को मैंने पहले से छाना हुआ है। तो अब एक बाउल में मैं तीन अंडे शामिल करूँगी। तो अंडे रूम टेम्परेचर पर ही होने चाहिए, ठंडे नहीं होने चाहिए। अगर फ्रीज़र में रखे हुए हों तो इनको पहले से निकाल कर बाहर रख लें ताकि ये थोड़े रूम टेम्परेचर पर आ जाए। और इनको बीट करेंगे हम तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए। तो अंडों को जब भी हम बीट करेंगे तो इसके लिए बहुत ज़्यादा बड़ा बर्तन हमें यूज़ नहीं करना है, इससे हमारे अंडे अच्छे से फूल नहीं पाते हैं। तो इसीलिए इसमें तो बहुत ज़्यादा बड़ा बोल यूज़ नहीं करेंगे। तो ये देखिए मैंने तकरीबन पाँच मिनट तक अंडों को अच्छे से बीट किया है। तो ये हमारे बिल्कुल लाइट फ्लफ़ी और वाइट से हो चुके हैं। तो अब इसमें मैं डालूँगी इस तरह से पिसी हुई चीनी। तो एक कप मैंने पिसी हुई चीनी ली है। तो जिस कप से मैंने मैदा लिया था तो मैदा मैंने एक कप और दो टेबल स्पून भर के लिया है और चीनी मैंने एक कप ली है। तो अब इन सारी चीज़ों को मैं अच्छे से बीट करूँगी और इसी में इसके साथ में डाल लूँगी लेमन एसेंस। आप वनीला एसेंस डालना चाहें, पाइनएप्पल एसेंस डालना चाहें, जो एसेंस आपको पसंद हो आप इसमें वो ऐड कर सकते हैं। और अब इसको मैं तकरीबन दस मिनट तक बीट करूँगी। तो जितना हम इसको बीट करेंगे उतनी ही हमारी फ्लफ़ी और बहुत ही सॉफ्ट हमारा केक बनेगा। तो ये देखिए कितना लाइट और कितना हमारा बैटर फूल चुका है। तो बहुत ही ज़बरदस्त इस तरह से हमारा लाइट सा ये बैटर रेडी हो चुका है। तो स्पैचुला से इस तरह से निकाल लेंगे। अब जो मैदा और बेकिंग पाउडर मैंने छान के रखा हुआ था उसको हम दोबारा इस तरह से छान लेंगे। तो इकट्ठा हम सारा नहीं डालेंगे, बस थोड़ा थोड़ा करके मैं इस तरह से इसको स्टैनर में दोबारा से छान रही हूँ। एक बार मैंने इसको छान के रखा हुआ है। तो इससे हमारा बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी सा Butterscotch Cake बन के तैयार होता है। तो ये देखिए इस तरह से मैं इसमें थोड़ा सा और डालूँगी और इसी तरह मिक्स करती जाऊँगी। ये मैंने तकरीबन चार से पाँच बार में इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके मैदा इसमें डाल दिया है। और बस इसी तरह हल्के हाथों से ही इसको हम मिक्स करेंगे। इसी तरह फोल्ड करते हुए बहुत ज़्यादा हम इसको तेज़ तेज़ बीट नहीं करेंगे, बस इसी तरह हम इसको फोल्ड करते जाएंगे। और ये देखिए हमारा इस तरह से बैटर रेडी हो जाएगा। तो बस इसी तरह करना है। ये फास्ट फॉरवर्ड में चल रही है तो इसलिए आपको ऐसा लग रहा है मैं बहुत तेज़ तेज़ घुमा रही हूँ, लेकिन मैंने बहुत ही लाइट से इसको इस तरह से मिक्स किया है ताकि इसके अंदर जो मैंने अंडे के जो फॉर्म बनाया है वो हमारा ख़त्म ना हो। और ये देखिए बिल्कुल इस तरह से हमारा बैटर रेडी हो चुका है।
तो अब इसको हम स्पैचुला से इस तरह से निकाल लेंगे ताकि ये भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा बैटर रेडी हो चुका है। तो मैंने तकरीबन ये आठ इंच का इस तरह से पतीली ले ली है। आप कोई भी इस तरह का मोल्ड ले सकते हैं या इस तरह की कोई पतीली ले सकते हैं जो नीचे से फ्लैट हो। तो इसके ऊपर मैंने ऑयल लगा के बटर पेपर लगा लिया था और उसके ऊपर दोबारा से मैंने ऑयल लगा लिया था। तो इसके अंदर हम ये सारा बैटर डालेंगे। तो आप जिस भी टिन में इसको बना रहे हैं, जिस भी कंटेनर में या पतीली में, तो इसको थोड़ा सा टैप कर लेंगे ताकि इसके अंदर जो बड़े बड़े बबल्स बन जाते हैं वो सारे निकल जाएं। तो मुझे इसमें बबल्स अभी भी नज़र आ रहे थे, तो मैंने इस तरह से स्टिक इसके अंदर इस तरह से घुमा ली है ताकि इसके अंदर जो बड़े बबल्स होंगे वो सारे ख़त्म हो जाएं। और अब मैंने तकरीबन दस मिनट पहले प्री हीट होने के लिए पतीले को रख दिया था। अब इसके अंदर हम ये बैटर रखकर इसको हम रख देंगे चालीस मिनट के लिए। तो तकरीबन चालीस से पैंतालीस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हम इसको बेक करेंगे। तो आपकी हीट पे डिपेंड करता है आपने हीट किस तरह की रखी हुई है। तो इसके ऊपर मैंने वज़न रख दिया था ताकि इसके अंदर से हीट बाहर ना आ सके। तो ये देखिए मैंने तकरीबन इसको चालीस मिनट तक बेक किया है। तो बहुत ही परफेक्ट हमारा बेक हो चुका है और ऊपर से भी इसका कलर बहुत ही ज़बरदस्त आया है। तो इसको थोड़ा सा हम पतीली में ही ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसको निकालेंगे। तो ये मैंने दस से पंद्रह मिनट के लिए इसी तरह इसको काउंटर पर ही छोड़ दिया था। तो ये देखिए कितना इजीली हमारा केक इस तरह से निकल चुका है। तो देखिए हमारा पीछे से भी कितना ज़बरदस्त बेक हुआ है, बहुत ही परफेक्ट हमारा केक बेक हुआ है ये, और बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही ज़बरदस्त हमारा ये केक बन के तैयार होता है। तो ये देखिए कितना सॉफ्ट हमारा केक बना है। तो हमें अब इसकी डेकोरेशन करनी है, तो इसके लिए हम फ्रीज़र में इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो मैंने तकरीबन आधे घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख दिया था। अब इसके बाद मैं इसकी ऊपर वाली साइड को इस तरह से कट करूँगी और इसकी कटिंग कर लेंगे हम। तो तीन लेयर्स में इसको मैं कट करूँगी। तो ये देखिए मैं इस तरह से कॉर्नर पे इस तरह से इसके निशान लगा रही हूँ, छुरी से हल्का हल्का कट लगा रही हूँ, बहुत ज़्यादा इसको गहरा कट नहीं लगाएंगे। और इस तरह से हम थ्रेड की मदद से थ्रेड को इस तरह से हम इसके अंदर डालेंगे और इस तरह से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो पिछली वीडियो में भी आपको मैं सिखा चुकी हूँ इस तरह से इसको कटिंग करने का तरीका। तो इस तरह से बहुत ही ईजीली और बहुत ही ज़बरदस्त से इसकी कटिंग हो जाती है। तो ये देखिए सारे ही हमने इस तरह से लेयर्स इसके निकाल लिए हैं। तो बहुत अच्छे से हमारी इसकी कटिंग हो चुकी है। तो अब इसको हम ठंडा होने देंगे ताकि इसके ऊपर आइसिंग अच्छे से हो। तो जब तक मैं क्रीम को व्हिप कर लेती हूँ। तो एक बाउल में मैंने तकरीबन 500 ग्राम इस तरह से क्रीम ले ली है, व्हिप क्रीम। तो ये बहुत ही अच्छे से ठंडी होनी चाहिए, बिल्कुल ठंडी, और इसके अंदर आइस क्रिस्टल बिल्कुल नहीं होने चाहिए। और बॉल भी हमारा ठंडा होना चाहिए, अगर गर्मी में हम कर रहे हैं तो बॉल भी ठंडा होगा। और ये जो बीटर है तो इसको भी मैंने तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दिया था ताकि ये भी ठंडा हो जाए। तो इसको मैंने पाँच मिनट के लिए बीट किया है। तो इसके नीचे मैंने ठंडा पानी रख दिया है, बिल्कुल बर्फ़ वाला पानी, ताकि हमारी क्रीम अच्छे से व्हिप हो पाए। तो बहुत गर्मी है, इसकी वजह से हमने इसके नीचे बॉल रखा है ताकि जितनी ठंडी रहेगी और ये इतनी ही आसानी से व्हिप हो पाएगी। तो ये देखिए तो तकरीबन 10 मिनट तक मैंने इसको अच्छे से विप किया है। तो जो साइडों पे इस तरह से उड़ जाती है, ये पतली होती है, तो इसको भी हम इसी के अंदर मिक्स करने के बाद दोबारा से इसको थोड़ा सा बीट करेंगे ताकि हमारी जो साइडों वाली क्रीम है वो भी अच्छे से विप हो सके। तो बहुत ही ज़बरदस्त हमारी क्रीम अच्छे से विप हो चुकी है। तो देखिए इस तरह से हमारी विप हुई है, बहुत ही अच्छे से सख्त हो चुकी है। तो बिल्कुल हमारी ये जो बीटर पे लगी है वो भी नीचे नहीं गिर रही है, तो इस तरह से विप होनी चाहिए। तो देखिए स्पैचुला पे मैंने इस तरह से लिया है, तो ये बहुत ही अच्छे से हमारी सेट हो चुकी है, बहुत अच्छे से विप हुई है। तो बस इस तरह की हमारी क्रीम विप होनी चाहिए। तो अब मैं शुगर सिरप तैयार करूँगी, तो इसके लिए मैंने दो चम्मच भर के चीनी ले ली है और इसमें मैंने एक कप पानी ले लिया है। तो इसको इस तरह से इसको मिक्स कर लेंगे, उसको ठंडा कर लेंगे। तो अब ये देखिए इस पर मैं इस तरह से थोड़ी सी क्रीम लगा लूँगी ताकि हमारा केक जब हम इसकी आइसिंग करें तो इधर उधर ना जाए। फिर इसके ऊपर हम इस तरह से केक की एक लेयर रखेंगे और उसके ऊपर इस तरह से हम शुगर सिरप डालेंगे। तो इससे हमारा केक बहुत ही मॉइस्ट और सॉफ्ट होता है। तो आप इसकी जगह मिल्क का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन ठंडा होना चाहिए। और इसके ऊपर इस तरह से एक लेयर हम क्रीम की लगा देंगे। तो मैंने अच्छे से इसके ऊपर क्रीम लगा दी है और इसके ऊपर दूसरी लेयर रखेंगे।
और दूसरी लेयर पर भी हम इसी तरह शुगर सिरप जो हमने तैयार किया है वो डाल देंगे।
और दूसरी लेयर पर भी हम इस तरह से क्रीम लगाएंगे, क्रीम हम अच्छे से लगाएंगे इसके ऊपर। तो अब दूसरी लेयर पर भी मैंने इस तरह से क्रीम लगा दी है और उसको मैंने सेट कर लिया है। तो तीसरी लेयर को भी अब इसके ऊपर रख दूंगी मैं। तो अब इसके ऊपर भी मैं इस तरह से शुगर सिरप डालूंगी। तो अब इसके ऊपर मैं क्रीम लगा लूँगी। तो देखिए मैंने इस तरह से ऊपर की साइड पे पहले हल्की सी क्रीम लगाई है, इसको मैं इस तरह से फैला दूंगी और साइडों पे भी इस तरह से लगाती जाऊंगी। और अब इसको हम सेट करेंगे। तो बस अभी इसको मैं ज़्यादा सेट नहीं कर रही हूँ, मैंने थोड़ा सा इसको क्रीम लगाकर आधे घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दिया था ताकि अच्छे से थोड़ा सेट हो जाए। उसके बाद हम दोबारा से इसके ऊपर आइसिंग करेंगे। तो बस इसी तरह मैंने इसको रख दिया था। तो देखिए आधे घंटे के लिए मैंने इसकी आधी आइसिंग करके रख दिया था। दोबारा से इसके ऊपर हम एक लेयर क्रीम की लगाएंगे ना तो ये अच्छे से हमारा केक कवर कर लेगा। तो इस तरह से हम अब इसकी मोटी लेयर लगाएंगे। तो अब इसको हम सेट कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए बस इस तरह से मैं इसको सेट कर लूँगी। तो बस अच्छे से आइसिंग करने के बाद मैं इसको इस तरह से डेकोरेट कर रही हूँ। तो नीचे मैंने ब्लू कलर से इस तरह से डिज़ाइनिंग कर दी है। तो इसके ऊपर भी मैंने इस तरह से डिज़ाइनिंग कर दी है। तो इसी तरह आप भी कोई भी डिज़ाइन इस पे बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो ये देखिए इसका फाइनल लुक। तो मेरा कैमरा ऑफ हो गया था तो मैं आपको आगे की डेकोरेशन नहीं दिखा सकी।
तो बहुत ही आसानी से बहुत ही ज़बरदस्त सी हमारी ये केक की डेकोरेशन हो चुकी है। बहुत ही ज़बरदस्त सा हमारा ये केक रेडी हो चुका है। तो आपको हमारा ये केक कैसा लगा है तो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी लेकर, तो जब तक अपना ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तो जाने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।